आयोध्या में राम जन्म भूमी के लिए जमीन खरीद मामले में करोडों के भ्रष्टाचार का मामला सामने आने के बाद राम जन्म भूमी ट्रस्ट के सचिव चंपत राय ने ट्रस्ट पर लगे आरोपो को सिर्य से खारिज कर दिया है चंपत रॉय ने कहा मैं आरोपो की परवान नहीं करता हम पर आरोप लगते ही रहते हैं सौ साल से आरोप ही देख रहे हैं हम लोग हम पर मात्मा गांधी की हत्या क्या आरोप लगे आरोप की हम चिंता नहीं करते आप भी चिंता मत करिये, आप खूप लगाईए, आप अपना काम करिये, हम अपना काम करेंगे समाज को गुमरा करने के लिए कुछ लोग भ्रामक प्रचार कर रहे हैं, यह आरोप गलत है एक आदेकारी खत जारी का चंपत रॉय ने सारे आरोपों का खंडन किया है पिशले दिनों, समाजवाधी पार्टी ने अहोध्या में और आमार्भी पार्टी ने लखनव में प्रेस कॉन्फरेंस कर आरोप लगाया था कि ट्रस्ट के सचिव चंपत राय ने जो जमीन कुछ समय पहले सर्फ 2 करोड रुपे में बिकी थी उसी जमीन को कुछ समय बाद 18 करोड से जादा में खरीद कर बड़ा घुटाला किया है समाजवाधी पार्टी के नेता और पूर्व मंत्री पावन पांडे ने अध्या में मीडिया के सामने रजस्ट्री के दस्तावेज पेश कर आरोप लगाया कि राम जर्म भूमी की जमीन से लगी एक जमीन पुजारी हरीश पाथक और उनकी पत्नी ने 18 मार्च की शाम सुल्तान अंसारी और अवी मोहन को 2 करोड में बेची थी पावन पांडे ने कहा मैं प्रश्टाचार का आरोप लगा रहा हूँ ऐसी कौन सी वज़त थी उस जमीन ने 10 मिनट के अंदर कौन सा सूरा उगल दिया कि जिस जमीन का बेनामा 2 करोड में हुआ था 10 मिनट बाद वही जमीन 18 करोड से भी जादर महंगी हो गई सपानेता पवन पांडे कहते हैं ये भूमी सदर तहसील शेत्र के बाग बिजैसी मिस्थित है इसका शेत्रपल 12,080 वर्ग मीटर है ये भूमी रवी वोहन तिवारी नाम के एक साधू और सुल्टान अंसारी के नाम बेनामा हुई थी ठीक दस मिनट बाद इसी भूमी का ट्रस्ट के महासरचेफ चंपत राय के नाम 18 करोड 50 लाख रुपे में रजिस्टरड एग्रिमेंट कर दिया जाता है बेनामा रजिस्टरड एग्रिमेंट 18 मार्च 2021 को किया गया सपा आप और कॉंग्रेस बीजीपी के खिलाव आकरमक हो गई है निपक्ष इस पूरे मामले की जांच की मांग कर रहा है आम आद्वी पार्टी के उत्तर प्रदेश प्रभारी संजिर सिंग ने भी अधिया में राम मंदर का निर्मान करा रहे श्री राम जन्मभूमी तेर्ट शेद्र ट्रस्ट पर प्रश्टाचार के गंभीर आरोप लगाते हुए उसकी जांच CBI और ED से कराने की मांग की है संजे सिंग ने कहा ट्रस्ट के मासर चेफ चंपत राय ने संस्ता के सदस्यानिल मिश्रा की मदद से दो करोड रुपे की कीमत की जमीन 18 करोड रुपे में खरी दी ये सीधे सीधे मनी लॉंडरिंग का मामला है सरकार इसकी CBI और ED से जांच कराए संजे सिंग ने कहा कि 2 करोड की जमीन खरीद वो 18 करोड के आगरिमेंट दोनों में ट्रस्ट के सदस्यानिल मिश्रा गवा है इसलिए इसकी जांच की जाने चाहिए आरोपो पर सवाई देते वे चंपत राय ने कहा ट्रस्ट की ओर से अभी तक जितनी भी जमीने खरीदी गई है वो खुले बाजार से कम कीमत पर खरीदी गई है जिस जमीन खरीद को लेकर आरोप लग रहे है उस जमीन का सालों पहले जिस कीमत पर रजिस्टर्ड एगरिमेंट हुआ था उस 18 मार्च 2021 को विक्रताओं ने पहले बेनामा कराया और उसके बाद ट्रस्ट के साथ एगरिमेंट किया लोग राजनितिक विद्विश से प्रेरित होकर भ्रम फिला रहे है इस पूरे मामले पर कॉंग्रिस भी बीजेपी पर हमलावर है कॉंग्रिस प्रवक्तार रंदीप सुर्जेवाला ने ट्वीट कर काहा हे राम ये कैसे दिन? आपके नाम पर चंदे लेकर घोटाले हो रहे है बेशर्म लुटे ने अब आस्था बेच रावण से हैंकार में मदमस्त हैं सवाल है कि 2 करोड रुपे में खरीदी जमीन 10 मिनट बाद राम जन्म भूमी को 18 करोड में कैसे बेची? अब तो लगता है कंसो का ही राज है रावण है चहुँओर हे राम ये कैसे दिन? झाले ह सरद राम जन्म लावण से हैं सव्काम का में हैं quंज राम वो वर में में दो लगता है राम जम, स्थाड़ी रावण से रावण